भाई लोग वीडियो पे लाइक जरूर बनता है यदा Like जरूर कर दीना सब्सक्राइब अगर चैनल को नहीं किया तो फ्लीज ऐसे वीडियो पे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना enjoy करो वीडियो सुवागा थे दोस्तों एक फिर से सुमित गुपता गेविंग में एक और बैतरिंग कॉंसेप्ट वाला वीडियो आप लोग लिए लाया हूँ वेश्ट एक एपिक वेपन्स हेराल स्ट्रीम के लिए हम लोग जानते कि साथ करेक्टर्स हैं हेराल स्ट्रीम में विट नाइट इबो, फायर गार्ड, लिंक्स, लिंग, कोब्रा और अजुमा और हम लोग ये भी जानते कि लिंग के पास और कोब्रा के पास एपिक वेपन्स नहीं है दोस्तों और अजुमा का एपिक वेपन्स हम लोग छूना भी नहीं चाहेंगे दोस्तों जो ट्रांस्फूजन है बह सबसे वर्स एपिक वेपन से करेंगे दोस्तों जो की फैंटैम के टैलिस्ट होगा पायरगाट का और पहला अपॉनेंट है, मैक्स लेवल का वीरा, यह एक बहुत बड़ा केमपर है दोस्तों, सुर्वाद उसने मंकी किंग के से किया है, फ्लॉलेस जेड वेपन के साथ, देखते हैं इस केमपर को हम लोग हारा पाते हैं कि नहीं फायर गार्ट से, हम लोग ने फैंटम कैटल ले दाता दोस्तों, साथ उसे रगडनेस पहले हलका होना था, मेरे शाडव मूब मैंने मिस कर दिया है, ऐसे फाल्टू प्लियर्स एरीना में भरे हुए हैं दोस्तों, यह लोग अपने आपको पीरो समझते हैं, और हम लोग भी बताना चाहते हैं कि हर बाप प्रेट बाफ होता है, जिसे हम लोग दादा जी बोलते हैं, शाडव मूब मेरा मिस हो गया है, बहुआ एसेंशन पर सेंशन करे जा रहा है, फायर गाड का आग उगलना, लेकिन मिस हो गया, यहाँ पे फैंटम कैटलिस्ट का जो आप लोग देख रहे हैं यूनिक अबलिटी दोस्तों, स फायर गाड शहीद हो गया दोस्तों पहले राउंड में, यह कैपर बहुत खुछ हो रहा है, आलेले बवा को गुस्ता आ गया, बवा इमोट करता है, अच्छा बवा बताते हैं तुमको अगले राउंड में, राउंड टू के तरब चलते दोस्तों, मंकी किं अच्छे से सं संत्रा खा रहा है, बोल रहा है कि संत्रा खा रहा हूं मैं, लेकिन आज हारूंगा, फाइट, उसका एशन्शन मुख कनेक्ट हो गया, 685 डेमेज के साथ, बैक अटेक कनेक्ट हुआ, बेसिक अटेक कनेक्ट हुआ, शैडो बार फुल है मेरा, पीठ तोड़ते है इसका दोस बार यहां पर बेसिक अटेक ने उसका हैवी अटेक जो स्पेशल मूव है, वो मिस कर दिया और यहां पर यह बंदर पहले राउड में हार गया है, मेरा कहने के मतलब में मेरे पहले राउड में, चलते है आखरी डिसाइसिव राउड की तरफ दोस्तों बहुआ काफी सब्सक्राइबलिटी तर दिए होता है जिससे वह रिजिणरेट कर सकता है मेरे आप कि दाते हैं तक यूजलेस वेपन ही पर सकते वों ही है कि एकार Пр KentuckyTHE कर सकता है वैसे हम लोग सब जानते हैं कि लिंक्स का डिफेंस बहुत कमजोर है यहां पर मेरा फायर मिस हो गया और यहां पर मेरा शैडव मोग क्या टाइमिंग है दोस्तों अच्छे से हम लोग ने इसको खरोज दिया है गाच गिदम ग्रैब करके लोग अटेक करेंगे एक अब आग उगलते हैं इसके उपर अर्फन फायर का कमाल होगा अभी जी है जैसा कि मैं सही बोल रहा था दोस्तों करनेक्ट हो गया फायर शैडव बार मेरा फुल है फिर से इसका फीट तोड़ेंगे लेकिन मिस हो गया मेरा शैडव मूब डॉच किये यहां तो उसका सारी हेकडी हम लोगों निकाल चीया आले ले बवा को गुस्ता आ गया ववा कीबोर कर रहा है वह हार गया चलते हैं एक और अपॉनेंट की तरफ दौस्तों इस बर लिंक्स को एसेसं लेकेसी ओगा हम लोके साथ अपॉननट है अभी तोजो टुएल्फ का अजूमा के साथ है लॉंग टर्म नुट्राइजेशन टोटल लॉफडाउन पेन्फुल नुट्राइजेशन शैडो सप्रेशन और सप्रेजिंग एक्स्प्रोजन टैलेंट के साथ पाइट कि बेसिक अटेक से मैंने शुरुबात किया है बॉंब स्पेशल अटेक और यहां पर खृटिकल अटेक था दोस्तों मैं स्पिरिंग शोचा मैं कनेक्ट हो जाएगा कि उसका ब्लास्ट कनेक्ट हो गया है को और यहां हेंवाइड किया ऊसक प्रवाइड लेंज बेसिक अटेक से और में देखा चिए अजुमा खाता में दोस्तों है जैसा कि मैं बोल ऐसा सिन्यारियो बहुत बार हो सकता है दोस्तों तो एपिक वेपन हिरार्ड फ्रैक्शन में सरिफ दो ही बहतर है आने वाले समय में हो सकता है कोब्रा और लिंक का एपिक वेपन आए और हम लोग देखे कि वो दोने एपिक वेपन कैसे होंगे शैडो मूब उसका मिस्स कर दिया उसने यहां पर लो अटैक बेसिक अटैक और मेरे ख्याल से दोस्तों यह आजूम और यह अपॉनेट खतम है काफी फटा-फट यह मैच खतम हो गया चलते हैं अब नेक्स्ट एपी क्रिफन की दरफ दोस्तों जो की क्रिस्टलाइजर्स होग हम लोग सब जानके कि ब्लिंग में अगर कोई अपॉनेट अटैक करते तो वो फ्रीज हो जाता है और उसके बाद मिड़नेट को काफी सक्सेस मौखा मिलता है रिमोबल शैडो मूव करने का अपॉनेट है डोंट रन यू लूजर एमपरी होगा दूस्तों जैसा इसने नाम रखा है आरन क्लैट डोजो 12 का लेवल 12 का लो इस्टार्ट फाइट और यहां पर उसका एट्विडनाल इन कनेक्ट हो गया है कोई बात नहीं आगा अगर प्लेयर्स सिफ्ट इस्पैम ना करें दोस्तों मिड्नाइट का तो काफी अच्छा हीरो है और आज मैं एक अपॉनेट से हार गया मैक्सवेल का अपॉनेंट का दो जो 13 का वही वेट्नामीज अपॉनेंट होगा या चाइनीज अपॉनेंट होगा पता नहीं दो और असल में वो कैमपर था दोफ्तों और यहां पर देखिए यह फ्रीज हो गया है और मेरा ओवियसली शैडव मूव इनरजी कम था तो मैं रिमोबल नहीं कर पाया नेक्स रॉन पर रिमोबल करेंगे हम लोग और यहां पर रेंज विफन से यह आरेंग लट पहले रॉन के लिखता हमें तो जेट इतना ब्रोकन है तो उसको शैडव शेल्टर और गलिव वोल्टेक्स के साथ यह मैं आपको बता नहीं सकता हूं वह दो शैडव मूव अपका इतना हेल्फ था लेगा अपलास हम लोग जा चाहिए और मेरे ख्याल से थर्ड वन पर तो बहुत किवोब बोलेंगे बैलंस पर तो सिर्फ हमारी जानी जी है दोस्तों हेलगा अजूमा भी कह सकते हैं लोग बैलंस हॉंग जू को भी हम लोग ब्रोकन बोल सकते हैं दोस्तों स्पेशल इफेट के साथ ओविसल यहां पर देखेब ऑपोनेंट फ्रीज है और यहां पर डैमेज ब्लिंग का लगबाग हजार करीब जंप किक और उसका शैडव मुमिस होग है दोस्तों कि बैक अटैक एक बार और हम लोग ब्लिंग का इस्तमाल करते हैं शैडव बार मेरा फुल है यहां दोस्तों रिमोबल से खतम करेंगे यह क्रिश्टलाइजर का बेस्ट सो चलते हैं एक और अपॉनेंट की तरफ और इस बार हम लोग कीवों के साथ खेलेंगे स्कार्डेट की ताकत को देखेंगे हमेसा आप लोगों को दिखाया आई है और यह फिर से आ गया है त्रीज स्थैतम इसको एक और वीडियो में डाला था दो तिन दिन पहले मेरे खाल से सुर्वात जेट से ही करेगा मिराज टैलेंट यह उसने शाड़ सिल्टर नहीं कि चलते हैं गेमप्ले की तरह कि राउंड वन कि फाइट कि रात के सवा एक बज़रे दोस्कों अभी थोड़ी दिर पहले मैं सॉनिक दा है जॉब देखा आज मैं तब यह थोड़ी ठीक नहीं थी दोस्कों पीवर हो गया था स्टोमाख पेन भी हो गया था लेकिन दवाई थाने के बाद मैं स्टीफ हूं तो दन ट्रिक यहां पर मिस हो गया है लो अटेक जिट का अंकाउंटरेबल बेसिक केक बैक केक बेसिक अटैक पेनिंग अटैक थाउजन कट्स और यहां पर यह जिट खता में राउंड बन के लिए चलते हैं उसके अगले हिरो के तरफ मेरे फ्लास्ट थ्रो फ्लास्क ऑफ कॉंसेंट्रेशन पावर्फुल स्लैश और सदें ट्रिक टैलेंट के साथ राउंड टू है फाइट कि लेखिए कितने अच्छे सरगर रहा है दोस्तों बैक बटन का पूर्ण इस्तमाल यहां पर हॉप करके ग्रैब करेंगे एक हैवी कुसा बात है जैसे कि हम लोग सब जानते हैं उसका शैड़ो मूब कनेक्ट हुआ है लेकिन फिर भी हम लोग मजबूर करेंगे दोस्तों इसको सरेंडर करने पर प्लास्ट त्रोस का मिस हो गया ग्रैब करने का मौका मेरा शैड़ो बार फुल है सब्दन ट्रिक करने की कोशिश करते हैं और यहां जी यहां कनेक्ट हो गया रेंज वेपन जंप किक स्पिनिंग अटैक चलिए एक बार थाउजन कट्स मेस हो गया लेकि मैं शैड़ो मूव रोलिंग वेब्स और यहां दोस्तों इसने सरेंडर कर दिया है तो यह था दोस्तों बहतरीन एपिक वेपन्स हेरार्ड फैक्शन में आशा करता हो हम लोगो जल्दी एपिक वेपन्स मिलेंगे देखने को फिर मिलूंगा अगले वीडियो में बाइब बाइब